आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z9 Android mobile phone में अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर screen के ऊपर शो नहीं होती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए आप ये वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर screen के ऊपर शो नहीं होती तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको ये क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने व्हाट्सएप को उंगली से आपको दबा के रखना है। आपका एक छोटा सा पेज आएगा, इसमें देखिए ऐप इन्फो लिखा हुआ है, ऐप इन्फो पे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको एक क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फोन का प्ले स्टोर ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में व्हाट्सएप लिख के सर्च करना है, ठीक है। तो आपका सामने ना व्हाट्सएप आता है। व्हाट्सएप के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे अपडेट पे टैप करके अपने व्हाट्सएप को अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको इस सर्च आइकन का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सिस्टम अपडेट का ये ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना क्या है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको इस सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ना ये ऑप्शन मिलता है erase all data factory reset, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। Erase all data factory reset पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।